Hello students, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. लास्ट लेक्चर के अंदर आपने मैग्नेटिक सर्किट के का कुछ बेसिक पढ़ा, डायपोल्स के बारे में आपने पढ़ा, आपने मैग्नेटाइजेशन के बारे में पढ़ा, मैग्नेटिक Susceptibility के बारे में और मैग्नेटिक Permeability के बारे में हमने लास्ट लेक्चर के अंदर हम देख चुके हैं। अब यहाँ पे हम उसी से रिलेटेड आपके कुछ Numericals भी देखेंगे जो आपके डिफरेंट एग्जाम्स के अंदर आ सकते हैं। तो देखो, पहला न्यूमेरिकल मैंने आपको यहाँ पे दिया हुआ है, what will be the magnetic Susceptibility। आपको किसकी वैल्यू निकालनी है यहाँ पे, मैग्नेटिक Susceptibility की, यानी कि ये कह रहा है आपका कि आप इसकी वैल्यू निकालिए एक्सएम की, ठीक है, स्काई जिसको बोलते हैं आपका XM of a material kept in free space. Free space का मतलब आपका क्या हुआ कि उसको फ्री स्पेस का मतलब एयर के अंदर उसको रखा गया है। किसको रखा गया है? मटेरियल को, ठीक है। <coughs> If the field strength of the material is, <coughs> अब जो ये फील्ड स्ट्रेंथ के बारे में बात कर रहा है, यहां पे देखो field strength of the material is this, ये आपका इंपॉर्टेंट है। तो field strength, magnetic field strength हम बी को भी बोलते हैं, बट यहां पे फील्ड स्ट्रेंथ आपकी गिवन है और <coughs> साथ में आपका क्या दिया हुआ है यहाँ पे, एम्पियर पर मीटर उसकी यूनिट गिवन है। तो सबसे पहले हमें आइडेंटिफाई करना है कि एम्पियर पर मीटर यूनिट किसकी होती है। तो देखो एम्पियर पर मीटर दो आपके होते हैं जिसकी यूनिट होती है। एक तो मैंने आपको बताया इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन की यूनिट होती है, और साथ साथ दूसरा आपका किसकी यूनिट होती है, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी की यूनिट होती है। बट यहाँ पे इंटेंसिटी के बारे में नहीं दे रहा है, यहाँ पे क्या दे रहा है, फील्ड स्ट्रेंथ के बारे में दे रहा है। तो जो आपकी यहाँ पे एम्पियर पर मीटर के हिसाब से गिवन है 0.4 point four into ten to power seven, ये आपकी क्या है, this is your H. H it is equal to 0.4 into ten to power seven ampere per metre. अब आगे एंड the flux density. अब देखो मैंने आपको बताया मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी या फिर हम बोले flux density, magnetic field density या तो हम बोले मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी है, फील्ड डेंसिटी, या फिर हम इसको बोले फ्लक्स डेंसिटी, और ये आपका क्या होता है, this is your P, ठीक है, ये आपका क्या होता है, बी, ठीक है। तो बी आपका कितना गिवन है यहाँ पे, बी की वैल्यू गिवन है 12 टेस्ला, ठीक है। टी का मतलब आपका क्या हो गया, this is Tesla. या फिर आपको देता वेबर पर मीटर स्क्वायर में, तब भी आपकी क्या होती यहाँ पे, तब भी आपकी होती फ्लक्स डेंसिटी। अब यहाँ पे आपका एच गिवन है और साथ में बी गिवन है, दो चीजें आपको गिवन है, और आपसे पूछा गया है what is the value of this chi, यानी कि मैग्नेटिक Susceptibility की वैल्यू बताइए। <coughs> तो यहां से अब देखो सबसे पहले B it is equal to आपका क्या होता है, B it is equal to mu naught mu R into H, ठीक है। अब यहां पे मैंने लास्ट लेक्चर के अंदर आपको म्यू आर ड्राइव करके बताया था कि म्यू आर आपका क्या होता है, mu R this is equal to one plus X M, ठीक है, ये मैंने आपको बताया। अब यहां से what is mu R, mu R आपका किसको आ, बताता है कि क्या होता है आपका म्यू आर। तो म्यू आर के बारे में समझिए क्या होता है म्यू आर।
यहां से म्यू आर को हम बोलते हैं रिलेटिव Permeability. लास्ट लेक्चर के अंदर शायद ये नहीं बताया गया, एब्सोल्यूट Permeability किसको बोलते हैं, म्यू नोट को, और म्यू आर क्या होता है, रिलेटिव Permeability, रिलेटिव Permeability, ठीक है, ये आपकी होती है क्या, रिलेटिव Permeability. और ये जो आपकी रिलेटिव Permeability है ये आपकी किस पे डिपेंड करती है, एक्सएम पे डिपेंड करती है। और क्योंकि एक्सएम आपका एक कांस्टेंट है तो म्यू आर भी आपका क्या रहेगा, एक कांस्टेंट रहेगा। म्यू आर आपका क्या रहेगा, mu R is also a constant, ठीक है, म्यू आर भी आपका क्या है, कांस्टेंट है। तो यहां से इसका मतलब म्यू आर की आपकी कोई यूनिट नहीं होती, म्यू आर सीधा होता है। जैसे म्यू आर आपका आयरन का हो गया 2000 गिवन होगा, ठीक है, आ, आपका कोबाल्ट का हो गया उसका कुछ और गिवन है 1800 या फिर 2200 आपका गिवन होगा। तो डायरेक्ट आपका ऐसी क्वांटिटी जब भी आपको दिख जाए तो इसका मतलब वो आपको दे रहा है रिलेटिव Permeability, ठीक है। रिलेटिव का मतलब आपका क्या हुआ, देखो रिलेशन का मतलब आपका क्या हुआ। अब इसका मतलब आपका ये हुआ, जैसे आपके पास में मान लीजिए एक, आ, एक दो लड़के हैं, एक पहला लड़का यहाँ पे है, इसका नाम है मान लीजिए अब्दुल, ठीक है, एक का नाम अब्दुल है और दूसरे का नाम है, दूसरे लड़के का नाम है आपका श्याम, ठीक है, दो लड़के हैं आपके। अब इन दोनों में से ये दो लड़के हैं आपके, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, हम कंपैरिजन करते हैं। कैसे, हम बोलें कि भाई ये जो है फर्स्ट वन, फर्स्ट वन ये सेकंड है आपका, फर्स्ट वाला जो है वो सेकंड वाले से ज्यादा इंटेलिजेंट है, ठीक है। अब इंटेलिजेंस की भी अलग-अलग परिभाषाएं होती हैं, ठीक है भाई, आपका इंटेलिजेंस किस वे में है, ठीक है। इंटेलिजेंट आपका हो सकता है कि आ, जैसे स्पोर्ट्स में ज्यादा तेज हो, ठीक है, ये हो सकता है पढ़ाई में ज्यादा तेज हो, तो दोनों की अलग-अलग डेफिनेशन है। तो यहाँ पे सेम आपका इसी तरीके से एक म्यू नोट होता है और एक आपका क्या होता है, म्यू आर आपका होता है। म्यू नोट आपका ये होता है कि भाई अगर आपका मटेरियल मैग्नेटिक नहीं है, अगर आपका मटेरियल मैग्नेटिक नहीं है, तब उस केस में आपका म्यू आर की जो वैल्यू होगी वो आपकी क्या रहेगी, वो आपकी एयर के जितनी ही आपकी क्या हो जाती है वहां पे म्यू आर की वैल्यू हो जाती है, अगर मटेरियल मैग्नेटिक नहीं है। और अगर आपका मटेरियल मैग्नेटिक है तो इसका मतलब म्यू आर वहां पे बढ़ जाता है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि एक्सएम आपका क्या होता है, XM it is equal to M divided by H, ठीक है। और कितना आपका मैग्नेटाइज हुआ इसके बारे में बताता है आपका एक्सएम, यानी कि म्यू आर भी आपका किसको डिफाइन करता है, इसी चीज को आपका डिफाइन करता है कि कोई भी मटेरियल कितना मैग्नेटाइज कर सकता है, ठीक है, कितना मैग्नेटाइज कर सकता है। जितना ज्यादा आपका मैग्नेटाइजेशन होगा उतनी ही ज्यादा आपकी वैल्यू किसकी होगी, म्यू आर की वैल्यू होगी। तो ये बात आप अपने दिमाग में सेट रखिएगा कि म्यू आर की जो वैल्यू होती है वो डिपेंड करती है आपकी किस पे, कि किस टाइप का मटेरियल आपने यूज किया है, क्या वो मटेरियल मैग्नेटिक मैग्नेटाइजेशन कर रहा है या फिर वो मैग्नेटाइजेशन नहीं कर रहा, वो आपका कौन डिसाइड करता है, म्यू आर या फिर हम बोले एक्सएम आपका डिसाइड करता है, ठीक है। तो यहां पे उसी से रिलेटेड मैंने आपको इसके बारे में बताया है। अब हम आगे क्वेश्चन में फर्दर प्रोसीड करते हैं। तो यहां से अगर मैं सबसे पहले वैल्यू निकालूं तो हमारे यहां से वैल्यू आएगी mu naught into म्यू आर की वैल्यू, और ये आपकी क्या वैल्यू आ जाएगी, this is B divided by H. अब बी की जो वैल्यू है ये आपकी वैल्यू गिवन है आपकी क्वेश्चन में 12 है आपकी, so this is 12 divided by what is H, H की जो वैल्यू गिवन है this that is 0.4 into ten is to power seven, इतनी वैल्यू आपको यहाँ पे गिवन है। अब हमें क्या करना है, हमें एक्सएम की वैल्यू निकालनी है, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, म्यू आर की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, और म्यू आर माइनस वन कर देंगे तो आपका किसकी वैल्यू आ जाएगी, एक्सएम की वैल्यू आ जाएगी। यहां से म्यू आर की वैल्यू आपकी क्या आ जाएगी, mu R it is equal to 12 divided by 0.4 into ten is to power seven, ठीक है, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी। और साथ में आपका क्या होता है, into mu naught, mu naught आपका डिनोमिनेटर में नीचे आ जाएगा, तो यहां से आपका इसको हम लिखेंगे म्यू नोट की जो वैल्यू आपकी होती है ये आपकी होती है four pi into ten is to power minus seven, ठीक है, four pi into ten is to power minus seven, ये आपकी यूनिट किसकी रहेगी, ये आपकी यूनिट रहेगी म्यू नोट की, ठीक है। अब यहां से this is equal to mu R की जो वैल्यू यहां से कैलकुलेट करेंगे तो ये आपकी वैल्यू देगा 2.387, आप इसको चेक भी कर सकते हो। अब म्यू आर की वैल्यू यहां पे इतनी रहेगी तो यहां से one plus X M, one plus X M it is equal to mu R, और एक्स एम की वैल्यू जो आपकी आएगी this is mu R minus one, so this is equal to 1.387। तो इसका मतलब आपकी सिर्फ आपको क्या करना है, कैलकुलेशन आपकी स्ट्रॉन्ग बनानी है और फिर आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, तुरंत आपका क्वेश्चन निकल जाएगा। तो यहां से आपका ऑप्शन क्या आ जाएगा, सी। अब देखो यहां से आपका क्वेश्चन तो बहुत ही आसान है, सीधा आपका फॉर्मूला बेस्ड है, ये मैंने आपको बता दिया है। अब इसके अंदर एक और चीज है आपकी जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो वो आपकी क्या है कि यहाँ पे जो आपने एक्सएम और म्यू आर को आपने हम बार बार लिख रहे हैं, तो हम यहाँ पे म्यू नोट को जो है बार बार देखेंगे, आप हर बार आपका म्यू नोट रहेगा, बिना म्यू नोट के आपका म्यू आर की वैल्यू निकालना इंपॉसिबल है अगर इस टाइप का डाटा होगा। तो म्यू आर की कई बार, sorry mu naught, mu R तो आपका क्या है, डायमेंशनलेस है, म्यू आर की कोई आपकी यूनिट नहीं होती, तो इसको हम बोलते हैं दिस इज यूनिटलेस, ठीक है, ये आपकी क्या है, यूनिटलेस है। तो अब हम इसमें जानेंगे क्या आपका म्यू नोट भी डायमेंशनलेस आपका होता है या नहीं, या फिर इसकी कोई वैल्यू होती है या फिर नहीं होती, ठीक है। तो देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि अगर आपका मटेरियल नॉन मैग्नेटिक है तब भी हम क्या लिखते हैं, तब आपका लिखेंगे B it is equal to mu naught H, ठीक है। अब बी की यूनिट आपके डिफरेंट है, एच की यूनिट आपके डिफरेंट है, दोनों के यूनिट क्योंकि आपके डिफरेंट है तो इसका मतलब यहां से हम कह सकते हैं कि बी आपकी म्यू नोट की कुछ ना कुछ वैल्यू जरूर आएगी, ठीक है। तो म्यू नोट की आपकी, सॉरी वैल्यू नहीं, म्यू नोट की कुछ ना कुछ यूनिट आपकी जरूर आएगी। तो म्यू नोट की यूनिट हम डिफाइन करने की कोशिश करते हैं कि म्यू नोट की यूनिट क्या आएगी। तो एक आपका लो होता है बायोट स्वार्ट लॉ, जिसको बोलते हैं बायोट स्वार्ट्स लॉ, ठीक है। बायोट स्वार्ट लॉ आपका क्या बताता है कि जो आपका बी है this is equal to, this is equal to mu naught I dot D L divided by R square, ठीक है। ये आपकी यूनिट किसकी रहेगी, ये आपकी यूनिट रहती है बी की, ठीक है। B it is equal to this I dot D L डिवाइडेड बाई आपका क्या होता है आर स्क्वायर। यानी कि आपका ऐसे समझिए, ये मान लीजिए आपके पास में कोई भी कंडक्टर है और आपने इसकी स्मॉल इस इतने डायमेंशन के लिए आपने क्या दिखाया, यहाँ पे करंट जा रहा है, तो इससे आपका करंट जा रहा है, ये आपका मान लीजिए पूरी लेंथ आपकी डीएल, ये पूरी लेंथ एल है तो यहाँ पे डीएल है, और कितने डिस्टेंस तक इसकी मैग्नेटिक फील्ड को देखा जा सकता है, डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर आपका आ जाएगा। तो यहाँ से हम इसके अंदर आपका बता सकते हैं कि बी की वैल्यू आपकी सॉरी आपकी म्यू नॉट की यूनिट आपकी क्या आती है। तो म्यू नॉट की जो ये आपकी यूनिट यहाँ से ड्राइव होकर निकलेगी, this is equal to, sorry यहाँ पे आपका फोर पाई रह गया है, तो this is divided by four pi. तो एम नॉट आपका जो होगा वो यहाँ से आपका ड्राइव होने की बजाय हम इसको ड्राइव करते हैं दूसरे से। कहाँ से आपका, देखिए इंडक्टेंस आपका क्या होता है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं इंडक्टेंस के बारे में। हमने पढ़ा कि E it is equal to क्या होता है, N D phi by D T, ठीक है, और ये आपका किसके बराबर होता है, L D I by D T के बराबर भी होता है, ठीक है। यहां से फाई की जो आपकी वैल्यू आपकी होती है, ये आपकी क्या होती है, phi it is equal to B dot A, ठीक है, ये आपकी किसकी यूनिट होती है, फाई की यूनिट होती है। तो यहां से हम इसको लिख सकते हैं कि ये आपका क्या होगा, N into phi this is equal to L into I. और फ्लक्स आपका, और आपका क्या होता है, यहां से जब आगे ड्राइव करेंगे हम, आगे जब मैग्नेटिक सर्किट में बढ़ेंगे तो यहां से ड्राइव भी करेंगे इन चीजों को, तो यहां से phi it is equal to क्या होता है, M M F divided by reluctance, ठीक है, M M F divided by reluctance, this is equal to N I divided by L upon mu into A, ठीक है। ये आपका होता है क्या, ऊपर वाला आपका होगा this is called M M F, N I को हम बोलते हैं एम एम एफ, और ये जो नीचे आपका है L divided by mu A, ये आपका क्या होता है, this is your reluctance, ठीक है। तो अब यहां से सेम यहां से हम क्या करते हैं, इसको इसके अंदर आपकी वैल्यू पुट करते हैं, तो यहां से N square into I divided by आपका क्या हो जाएगा, reluctance, this is equal to L into I. I से आपका आई क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहां से हम इसको लिखेंगे L it is equal to N square divided by reluctance into साथ में आपका क्या होता है, हेनरी, ठीक है, साथ में क्या रहता है, हेनरी। अब मैंने आपको बताया रिलक्टेंस आपका क्या होता है, N square divided by L into mu into A, ठीक है। तो ये आपका रहेगा mu it is equal to, आपको पता है mu it is equal to, इस पूरे को हम बोलते हैं म्यू, इस पूरे को यानी कि mu it is equal to mu naught into mu R आपका रहता है। तो हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, म्यू आर की वैल्यू निकालनी है। यहाँ पे क्या है, number of turns, number of turns आपके क्या रहते हैं, फिक्स रहते हैं। एल आपका किसमें होता है, मीटर के अंदर, एरिया आपका किसमें होता है, मीटर स्क्वायर के अंदर आपका होता है, और this is equal to inductance, और इंडक्टेंस की यूनिट क्या है, हेनरी के अंदर है। तो यहां से mu naught into mu R into metre square divided by metre, this is equal to henry, और ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहां से आपकी वैल्यू आ जाएगी म्यू नोट की, और ये आपकी क्या रहती है, हेनरी पर मीटर, ठीक है। और इसकी जो ओवरऑल वैल्यू आपकी रहेगी, ये आपकी क्या रहेगी, म्यू नोट की value mu naught it is equal to Four pi into ten raise to power minus seven henry per metre. तो कई बार आपसे इसकी वैल्यू भी पूछ ली जाती है डायरेक्ट एग्जाम्स के अंदर कि म्यू नोट की वैल्यू बताइए, या फिर आपसे पूछ लिया जाता है कि म्यू आर की यूनिट आपकी, सॉरी म्यू नोट की यूनिट आपकी क्या होती है। यूनिट हमेशा याद रखिएगा, यूनिट आपकी क्या होती है, हेनरी पर मीटर। और म्यू आर की जो आपकी यूनिट है, म्यू आर आपका क्या होता है, इट इज यूनिटलेस, इसकी कोई यूनिट नहीं होती, ये आपकी कांस्टेंट दी जाती है। ठीक है, तो ये इस क्वेश्चन में था आपके लिए, जितना भी है सब कुछ आप नोट करते चलिएगा साथ साथ। और अगर आपको पीडीएफ भी चाहिए ऐसे ही क्वेश्चंस की जिसका सॉल्यूशन भी हो और साथ में बाकी के जितने भी लेक्चर्स हैं, तो आप गूगल प्ले स्टोर से PiFi Learning ऐप डाउनलोड कर सकते हो। तो अब यहां से हम देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां इस क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, what will be the magnetic susceptibility, यानी कि इस बार फिर से आपसे वही निकलवाना चाहता है मैग्नेटिक Susceptibility. ठीक है, यानी कि ये आपसे काई की वैल्यू निकलवाना चाहता है। आगे क्या कह रहा है, ऑफ मटेरियल, मटेरियल की बताइए, if the magnetic field strength, फिर से वही दिया हुआ है, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ है, ऑफ मटेरियल इज दिस 1200 एम्पियर पर मीटर। तो एम्पियर पर मीटर है, इसका मतलब या तो एच है या फिर आपका एम है। अब आगे क्या कह रहा है, एंड इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, यानी कि इस बार इसने साफ बता दिया कि एम की वैल्यू आपकी क्या है, 0.084 एम्पियर पर मीटर है आपकी। ठीक है, तो यहां से हम एक्सएम की वैल्यू निकालेंगे, फिर आपकी म्यू आर की वैल्यू भी देखने की कोशिश करते हैं क्या आती है आपकी। तो यहां से आपका देखिए क्या आएगा, this is XM, XM it is equal to क्या होता है, this is equal to M divided by H. M की वैल्यू आपको गिवन है 0.084, सो दिस इज 0.084 डिवाइडेड बाई आपका कितना हो जाएगा 1200, ठीक है, डिवाइडेड बाई 1200। तो यहां से अगर हम इसको देखें तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, ten is to power minus three करके लिख सकते हैं, 84, और यहां से दो जीरो यहां से गई तो यहां से आपका आ जाएगा ten is to this is equal to this. ठीक है, सॉरी इसको अच्छे से कर लेते हैं। तो यहां से इसको हम करते हैं भाई, ये आपका क्या है 0.084, एक दो तीन, तीन दशमलव है, तो ten is power minus three. नीचे आपका क्या है twelve into ten is to power two कर सकते हैं, इंटू यहाँ पे हम लिख सकते हैं इसको 84। ठीक है, तो 12 और यहाँ से आपका हो गया, आ, 7। ठीक है, twelve seven, twelve into seven eighty four आपका होता है, सेवन आपका आ गया, और ये आपका क्या हो गया seven into ten is to power minus five. और इसके हिसाब से आपका जो ऑप्शन मैच करता है वो है आपका ये वाला। क्यों? क्योंकि इसको हम लिख सकते हैं 0.7, एक आपने यहाँ पे आगे ले लिया और ten is power minus four बच गया। ठीक है, और इसकी यूनिट आपकी होती नहीं है, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बी। ठीक है, ये तो आपका बहुत ही आसान क्वेश्चन था, इसमें सीधा सीधा गिवन था। अब यहां से हम समझते क्या है इस क्वेश्चन से। देखो इसका मतलब आपका क्या हुआ कि आपने जो मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ लगाई मटेरियल के ऊपर ऑफ मटेरियल, वो आपकी कितनी है 1200 एम्पियर पर मीटर है। लेकिन जो मटेरियल है उसकी इंटेंसिटी कितनी है, यानी कि वो कितना मैग्नेटाइज हो रहा है, ठीक है, वो आपका कितना मैग्नेटाइज हो रहा है 0.084, यानी कि आपका जो यहां पे मैग्नेटाइजेशन की लिमिट है वो बहुत ही थोड़ी है। तो इसका मतलब जो मटेरियल आपका है वो या तो नॉन मैग्नेटिक है या फिर स्लाइटली मैग्नेटिक उसको बोल सकते हैं। तो यहां से हम म्यू आर की वैल्यू निकालना चाहें तो mu R it is equal to क्या होता है, mu R it is equal to one plus X M.
तो अगर आपसे पूछता म्यू आर की वैल्यू तो हम क्या कर देते, जो यहाँ पे वैल्यू आई है इसके अंदर आपका वन को ऐड कर देते, ठीक है। तब भी आपकी क्या रहती value nearly equal to one होती, क्योंकि ये जो वैल्यू है इसको अगर हम वैसे लिखें zero point zero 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 seven, ठीक है, तो यहां से आपकी वैल्यू कितने आती है one point zero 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 seven, यानी कि या तो आपका मटेरियल नॉन मैग्नेटिक है या फिर हल्का सा मैग्नेटिक बोल सकते हैं, स्लाइटली मैग्नेटिक मटेरियल है, ठीक है। तो इसका मतलब आपका ये हुआ। अब देखो कई स्टूडेंट्स को आप में से कंफ्यूजन हो रहा होगा कि पिछले उसमें आपने जो लिखा भाई म्यू नॉट की वैल्यू आपने बताई four pi into ten power minus seven henry per metre, तो ये तो हम डायरेक्टली भी याद कर सकते हैं, ठीक है, ये तो आप लोग डायरेक्टली भी कर सकते हो, ठीक है। तो आ, आ, अब जो मैंने आपको रिलेक्टेंस से और ऐसे रिलेट करके बता दिया था, तो वो आपका कहां से ड्राइव होता है उसके बारे में किसी को कोई नॉलेज नहीं है, तो उसके बारे में हम एक बार देख लेते हैं। इसको हम फिर से देखेंगे जब आपका मशीन पढ़ेंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये, इसीलिए मैंने आपको ज्यादा डिटेल में नहीं बताया था। तो यहां से आपका देखो क्या आएगा आपका, यहां से आपका आएगा कि सबसे पहले आपने क्या किया एम्पियर्स लॉ, तो हम लिखेंगे according to Ampere's law. Ampere's law के अकॉर्डिंग आपका क्या आता है, एम्पियर्स लॉ के अकॉर्डिंग आपका आता है H it is equal to N I divided by L। और ये मैंने आपको पहले बताया, यहां से आपका क्या होता है total current enclosed in a circuit this is equal to, ये आपका किसके बराबर होता है, this is the line integral of this, ये लाइन इंटीग्रल होता है आपका मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ का, या मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी भी इसको बोलते हैं। तो यहां से आपका नंबर ऑफ टर्न्स अगर आपके एन है उस कोयल के अंदर, तो यहां से एन आई डिवाइडेड बाई आपका क्या हो जाता है, एल आपका आ जाता है। फिर आपने देखा कि B it is equal to क्या होता है भाई, mu naught mu R into H, ये हमने अभी ड्राइव किया है, तो इसको हम म्यू नॉट म्यू आर को बोलते हैं म्यू इंटू एच, ठीक है, दोनों को एक साथ आपका कर सकते हैं, म्यू एच आपका बोल सकते हैं। तो इसका मतलब बी की जो वैल्यू आपकी आएगी, यहां से बी को हम लिख सकते हैं mu N I divided by L, ठीक है। अब इसके बाद में आपका फ्लक्स के साथ में क्या रिलेशन है, तो फ्लक्स को हम बोलते हैं phi it is equal to B into area, ठीक है। टोटल जो फील्ड है आपकी उसको कितना एरिया में इंक्लोज किया हुआ है, flux it is equal to this. तो यहां से इसको हम जब रखेंगे इसकी वैल्यू, तो ये आपका आएगा mu N I divided by L into area, और इसको मैं लिख सकता हूं N I divided by L upon mu into A, ठीक है। ऊपर वाले को हम क्या बोलते हैं, ऊपर वाले को हम बोलते हैं एमएमएफ, यानी कि एनआई को हम बोलते हैं एमएमएफ, और नीचे वाले को हम क्या बोलते हैं, रिलक्टेंस आपका बोलते हैं। और यहां से आपका ड्राइव होता है जो मैंने आपको बताया इंडक्टेंस के रिगार्डिंग, यानी कि inductance L it is equal to N square divided by reluctance, और रिलक्टेंस आपका क्या है यहाँ पे, reluctance it is equal to L divided by mu into area, ठीक है। अब ये तो आपका हो गया, ये सब कुछ जो मैंने अभी आपको बताया है, ये सब कुछ आपका किसके अंदर हो गया, मैग्नेटिक मैग्नेटिक का पार्ट हो गया आपका, मैग्नेटिक फील्ड के रिगार्डिंग है आपका। तो ये सेम आपका ऐसे ही इलेक्ट्रिकल के अंदर भी होता है, इलेक्ट्रिकल सर्किट्स के अंदर जैसे आपने पढ़ा केवीएल केसीएल के बारे में, उससे भी आपका रिलेट कर सकते हैं हम इसको। बहुत ही आसान चीजें हैं ये, तो ये आप अपने नोटबुक में नोट्स में आपका याद करके रखिएगा ये कहाँ से आया है। और साथ साथ एल की जो यूनिट होती है, एल की यूनिट क्या होती है, हेनरी, ठीक है, हेनरी, एल की यूनिट क्या होती है, हेनरी। और जो आपका म्यू नोट की जो आपकी यूनिट है वो मैंने आपको बताया हेनरी पर मीटर। और लास्ट में मैंने आपको बताया भी था कि किस तरीके से ड्राइव होती है, एक बार फिर से देखते हैं इसको। तो यहां से L it is equal to आपने क्या बताया, N square divided by reluctance, ठीक है, N square divided by reluctance होगा और रिलक्टेंस क्या है, L divided by mu into A, ठीक है। अब यहां से इसको हम पुट करते हैं, L L it is equal to क्या हो जाएगा भाई, N square divided by reluctance यानी कि एल म्यू इंटू एरिया, और यहां से इसकी यूनिट आपकी क्या है, दिस इज हेनरी, इसकी यूनिट क्या है आपकी, हेनरी यूनिट है आपकी। तो यहां से अब देखो एम्पियर, ये आपका क्या है एरिया, तो एरिया आपका क्या होता है, this is equal to L it is equal to mu naught, mu naught की वैल्यू आपको निकालनी, म्यू आर तो आपका डायमेंशन लेस है, mu naught into mu R N square, और यहां से आपका इसको लिखेंगे metre square divided into metre into यहां पे आपका किसमें होता है, दिस इज इन हेनरी। हमें किसकी यूनिट निकालनी है, म्यू आर की, तो यहां से आपका कैसे, कैसे निकालेंगे इसको, यहां से आपका <clears throat> सॉरी हमें म्यू नॉट की वैल्यू निकालनी है, तो म्यू नॉट की वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी यहां से, इसकी यूनिट तो आपकी किसमें होती है भाई, दिस इज इन हेनरी, ये सामने हम इसको लिख सकते हैं किसमें, हेनरी में। तो यहां से आपका ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा और N square number of turns है आपके, म्यू आर आपका डायमेंशन लेस है, तो यहां से आपकी जो म्यू नॉट की वैल्यू आपकी आएगी this is four pi into ten power minus seven, और ये आपका किसमें हो जाएगा, हेनरी पर मीटर में, ठीक है। यही मैंने आपको लास्ट में ड्राइव करके बताया था, ठीक है। तो ये आपका इस क्वेश्चन में है। अब देखेंगे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में देखिए आपका क्या बोल रहा है ये, determine the intensity of magnetization. आपको इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन निकालनी है ऑफ ए मैग्नेट, एक मैग्नेट की निकालनी है, ठीक है। मैग्नेट है आपकी, मान लीजिए बार मैग्नेट हम एज्यूम कर लेते हैं अपनी तरफ से, ये मान लीजिए आपके पास में कोई भी बार मैग्नेट है भाई, ठीक है, ये आपकी बार मैग्नेट है, इट इज लाइक दिस, और यहाँ पे आपका क्या बनता है, यहाँ पे आपका एक पोल है, ठीक है, this is say this is pole north and this is pole south, ठीक है, दो पोल हैं। अब इसके बाद में आपका क्या कह रहा है, of a magnet when its pole strength is 100 weber, यहां पे पोल स्ट्रेंथ 100 वेबर होती, वेबर दी हुई है, और पोल स्ट्रेंथ 100 वेबर देने का मतलब आपका क्या हुआ, 100 वेबर। अब देखो वेबर किसकी यूनिट होती है, it is the unit of flux, लेकिन यहां पे आपका क्या कह रहा है, फ्लक्स की जगह ये क्या टर्म यूज कर रहा है वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो यहां पे जो टर्म आपकी यूज हो रही है दैट इज पोल स्ट्रेंथ, तो यहां से फ्लक्स को हम क्या बोल रहे हैं, दिस इज पोल स्ट्रेंथ, ठीक है। ये आपका क्या बोल रहा है इसको, पोल स्ट्रेंथ। पोल स्ट्रेंथ का मतलब जो नॉर्थ पोल है इसकी जो स्ट्रेंथ है वो जो फ्लक्स प्रोड्यूस कर रहा है वो है आपकी कितनी, this is equal to 100 weber, ठीक है। वेबर को हम शॉर्ट फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं। एंड ए पोल एरिया, और इसका जो एरिया है यानी कि इस एरिया की बात कर रहा है, इस एरिया की जो बात कर रहा है वो आपका दे रहा है 70 स्क्वायर मीटर। तो पोल का जो एरिया है, pole area this is equal to 70 square metre, ठीक है। अब आपको किसमें निकालना है, ये ये दे रहा है आपका इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन की यूनिट, हमने पहले भी देखी कि इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन की यूनिट आपकी किसमें रहती है, एम्पियर पर मीटर में, ठीक है। अब हमें ये दोनों चीजें एक दूसरे के साथ में क्या करनी है, रिलेट करनी है। अब कैसे रिलेट करेंगे वो आपका इंपॉर्टेंट है। तो देखो कैसे आपका रिलेट करते हैं इसको, हम इसको देखते हैं कि भाई आपका जो फ्लक्स होता है, flux it is equal to phi it is equal to बी इंटू क्या होता है, एरिया आपका होता है। और B it is equal to क्या होता है, म्यू नॉट एच, ठीक है, या फिर mu naught mu R into H आपका मान सकते हैं इंटू एरिया, ठीक है, ये आपका होता है। और एच आपकी जो यूनिट होती है, एच की जो यूनिट होती है वो आपकी किसमें रहती है, एच की यूनिट आपकी किसमें होती है, एम्पियर पर मीटर के अंदर। Similarly magnetization, intensity of magnetization की यूनिट भी आपकी किसमें रहती है, एम्पियर पर मीटर के अंदर आपकी यूनिट होती है, ठीक है। तो फ्लक्स आपका क्या रहेगा, बी इंटू एरिया आपका आएगा। एच की यूनिट आपकी किसमें आ जाएगी, एम्पियर पर मीटर के अंदर, और एम की यूनिट भी किसमें आ जाएगी, एम्पियर पर मीटर के अंदर। अब इससे कैसे रिलेट करें, तो देखो यहां से ये आपका फ्लक्स है, ये आपका एरिया है, म्यू नॉट यहां पे गिवन नहीं है इस क्वेश्चन में कुछ भी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हमें क्या निकालना, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन निकालना है कि जब यहां से मैग्नेटिक फ्लक्स लाइंस निकलेंगी तो जो, जो मटेरियल आपका नियर बाई होगा उसके अंदर मैग्नेटिक लाइंस का क्या इफेक्ट आएगा वो आपको बताना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहां से आपका डायरेक्ट हम इसमें रिलेशन निकालते हैं एक और, intensity of magnetization, intensity of magnetization, ठीक है। और इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन को हम कैसे बोलते हैं, this is equal to, according to this, this terms, इस टर्म्स के अकॉर्डिंग हम इसको लिख सकते हैं pole strength, pole strength divided by pole area, divided by आपका क्या हो जाएगा, पोल एरिया आपका आ जाएगा, ठीक है। अब यहां से पोल स्ट्रेंथ आपकी कितनी है, पोल स्ट्रेंथ आपकी गिवन है hundred, this is hundred divided by seventy, ठीक है। तो जब 100 डिवाइडेड बाई 70 आपका करेंगे तो आपका आंसर क्या आएगा, डी 1.43। तो यहां से ऑप्शन के हिसाब से आपका ऑप्शन मैच करता है 1.43, ठीक है। तो ये तो आपका एक हो गया। दूसरा आपका देखो पोल स्ट्रेंथ को हम क्या लिख सकते हैं, pole strength, pole strength this is equal to intensity of magnetization. तो क्वेश्चन आपका घुमा के भी दे सकता है, ये तो क्वेश्चन आपका सीधा था, आ, तो मैंने आपको यूनिट से आपका इसको करके बताया कि किस तरीके से हम कर सकते हैं। दूसरा अगर ये घुमा के देता है, pole strength it is equal to intensity of magnetization into, into आपका क्या हो जाएगा भाई, इनटू पोल एरिया, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, पोल एरिया। एक तो आपका ये है। दूसरा मैंने आपको बताया था Dipole moment, अगर आपको याद हो, और Dipole moment के बारे में मैंने आपको क्या बताया, पोल स्ट्रेंथ इनटू लेंथ, ठीक है। तो दूसरा हम यहीं पे लिख देते हैं आपका Dipole moment आपका क्या होता है। अगर क्वेश्चन Dipole moment से होता तो हम क्या करते, pole strength, pole strength into length, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट है दोनों, तो ये आप याद रखिएगा। अब हम देखते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में देखिए, what will be the flux density, आपकी फ्लक्स डेंसिटी क्या होगी, यानी कि आपका बी के बारे में बात कर रहा है, क्योंकि आपका दिया भी हुआ है, आपको किसमें बताना है, ये टेस्ला के अंदर बताना है। तो इसका मतलब आपको क्या आइडेंटिफाई करना है, यहाँ पे बी की वैल्यू निकालनी है, बी, ठीक है। आगे क्या कह रहा है, of a material in free space, free space में है आपका, ठीक है, यानी कि आपका एयर के अंदर आपका बात कर रहा है, किसी कोई मटेरियल आपने नहीं प्रोवाइड किया। If the field strength of the material is this, अगर आपकी फील्ड स्ट्रेंथ, फील्ड स्ट्रेंथ का मतलब क्या हो गया, दिस इज एच, ये आपकी क्या है H, it is equal to two into ten is to power six ampere per metre. आगे दे रहा है magnetic susceptibility of the material is this, और मैग्नेटिक Susceptibility यानी कि आपकी काई की जो वैल्यू है X M, this is equal to zero point four four into ten is power minus three, ये आपका पहले से यहाँ पे गिवन है। तो बी की जो आपकी वैल्यू होती है, बी आपका क्या होता है, B it is equal to mu naught mu R into H, ये हमें पता है कि यहाँ पे ऐसे होता है। अब यहाँ पे क्योंकि आपका जो फ्री स्पेस का गिवन है, तो फ्री स्पेस में भी आपका म्यू आर की कुछ ना कुछ वैल्यू होती है, आ, मतलब या तो स्लाइटली ग्रेटर देन वन होगी या फिर वन आपका लेते हैं। और क्योंकि यहाँ पे एक्सएम की वैल्यू कुछ गिवन है तो इसको हम कैसे लिखेंगे, mu naught one plus XM into H, ठीक है, वन प्लस काई भी बोल सकते हैं, और इंटू आपका क्या होगा एच। तो यहां से म्यू नॉट की वैल्यू आपको पता है क्या होती है, four pi into ten is power minus seven henry per metre, इसकी यूनिट आपकी होती है। और यहाँ पे वन प्लस काई की वैल्यू कितने गिवन है, point four four into ten is to power minus three. तो देखो अगर हम इसको वैसे एक्सपेंड करके लिखते हैं तो आपका क्या आएगा, one plus zero point zero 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 four four, और ये it is nearly equal to one भी कह सकते हैं हम कई बार जब आपका राउंड ऑफ करते हैं तो इसको वन के नियरली कह सकते हैं इक्वल। तो इसीलिए मैंने आपको बताया फ्री स्पेस का मतलब आप क्या समझ सकते हो, वन भी समझ सकते हो या कुछ वैल्यू गिवन है उसको भी हम कंसिडर कर सकते हैं। आगे गिवन है into two into ten S to power six, तो जब हम इसको सोल्व आउट करेंगे तो यहां से आपका क्या आएगा, देखो ये टेन एस पावर माइनस वन बचेगा यहां से, ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा इसके साथ में, और यहां से eight into pi, eight pi, और यहां से जब इसको साथ में मल्टीप्लाई करेंगे into ten S power minus this, तो एट इंटू थ्री आपका ट्वेंटी फोर के आसपास होता है, तो लगभग आपका ट्वेंटी फाइव आएगा, point two five tesla, point two five tesla, ये आपकी क्या आ जाएगी, this is your magnetic flux density, या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं, magnetic flux, sorry magnetic field density या फिर मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी, दोनों ही आपका इसमें बोल सकते हैं हम, ठीक है। डेंसिटी आपका क्यों बोलते हैं, क्योंकि जो करंट आपका होता है, देखो जो करंट डेंसिटी आपकी होती है J it is equal to क्या होता है, आई अपॉन ए, ठीक है, J it is equal to I upon क्या होता है, ए। तो इसी तरीके से आपकी जो फ्लक्स डेंसिटी होगी, फ्लक्स डेंसिटी यानी कि बी की वैल्यू की बात करें, this is equal to phi divided by area. और कई बार जब हम मैग्नेटिक सर्किट का आपका इलेक्ट्रिकल सर्किट के साथ में कंपैरिजन करते हैं, तब हमें वहां पे देखने को मिलता है कि जो करंट है it is analogous to flux. जैसे करंट को फ्लो होने के लिए क्या चाहिए होता है, आपका कम रेजिस्टेंस का पाथ चाहिए, वैसे ही फ्लक्स को भी पास करने के लिए कम रिलेक्टेंस का पाथ चाहिए, ठीक है। ये हम आगे आपका डिस्कस करेंगे जब इसको मैग्नेटिक सर्किट को आगे आपका फर्दर प्रोसीड करेंगे। और ये आपका हर बार आपका कंसेप्ट आता रहेगा कि जब भी रिलेक्टेंस आपका कम होगा वहां पे मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा होगी, और जहां पे आपका रिलेक्टेंस ज्यादा होगा वहां पे आपकी मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होगी, कम होगी। So this is important concept. अब ये था आपका इस क्वेश्चन में। अब देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहां पर my dear दो क्वेश्चन आपके गिवन है। पहले क्वेश्चन के अंदर आपका गिवन है, आपको कैलकुलेट करना है intensity of magnetization ampere per metre में एक मटेरियल के अंदर, और वहां पे मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ यानी कि आपकी एच की वैल्यू वहां पे गिवन है। मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ का मतलब एच की वैल्यू आपकी यहाँ पे गिवन है। H it is equal to कितना है, 1800 एम्पियर पर मीटर। फिर आपका कह रहा है कि मैग्नेटिक Susceptibility भी है आपकी, यानी कि आपकी काई की वैल्यू आपकी गिवन है, this is equal to 0.4 into ten is to power minus five, ठीक है। अब यहां से आपको क्या निकालना है, एम की वैल्यू निकालनी है। तो हमें पता है कि XM, XM this is equal to, या फिर इसको बोले chi, it is equal to क्या होता है आपका ये, this is equal to M divided by H, sorry M, हाँ एम डिवाइडेड बाई आपका क्या होता है, एच आपका आता है। अब जो एम है आपका, ये इसकी वैल्यू निकालनी है, तो M it is equal to X M into क्या हो जाएगा एच, और यहां से 1800 into zero point four into ten is power minus five, तो 72 है कहीं पे, एट इंटू फोर आपका ये आ जाएगा, this is equal to zero point zero zero seven two, ठीक है। या फिर हम इसको बोलें दो जीरो से आपका ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ten is power minus three, और यहां से इसको हम लिखें तो ये आपका हो जाएगा ten is power minus four, eighteen into four seventy two into ten is to power minus four, या फिर हम इसको बोलें ऐसे। और इसकी यूनिट क्या रहेगी, एम्पियर पर मीटर, क्योंकि एक्सएम आपका क्या होता है, डायमेंशन लेस क्वांटिटी होती है। तो बहुत ही आपका आसान क्वेश्चन था ये जो मैंने अभी आपको बताया है। अब इसके बाद में नेक्स्ट आपका क्वेश्चन ये दिया है, ठीक है, ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपका क्या है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा आपका फॉर्मूला किसका रहेगा, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन। तो इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन के बारे में हम जानते ही हैं, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन किसको बोलते हैं, एम को बोलते हैं। और एम यहाँ इसके बारे में पूछ रहा है कि इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन आपकी क्या होगी, ठीक है। तो यहां से आपका देखो सबसे पहले फॉर्मूले की अगर हम बात करें एफ डिवाइडेड बाय this, तो यहां से एफ एम का क्या, क्या मतलब है, क्या रोल है आपका, इसको बोलते हैं आपका एमएमएफ यानी कि मैग्नेटोमोटिव फोर्स। तो क्योंकि एफ आपका गिवन है तो ये आपकी मैग्नेटिक फोर्स है, तो phi divided by magnetic force. और हम फ्लक्स के बारे में अगर देखें, phi it is equal to आपका क्या होता है, F M divided by reluctance, ठीक है। तो अगर phi divided by F M है तो इसको हम बोलेंगे phi divided by F M, this is equal to one divided by आपका क्या है, रिलेक्टेंस है, यानी कि रेसिप्रोकल ऑफ किसका है ये, रिलेक्टेंस का आपका क्या है, रेसिप्रोकल है यहाँ पे, ठीक है। <coughs> तो ये आपका आ जाएगा यहां से इस तरीके से, तो यानी कि ये आपका किसका फॉर्मूला बनता है, वन अपॉन रिलेक्टेंस का फॉर्मूला होता है, या फिर हम बोले रेसिप्रोकल ऑफ रिलेक्टेंस का फॉर्मूला आपका होता है। फिर N I divided by L, ये आपका किसका होता है, this is the formula for H, ये एच का फॉर्मूला है, ना कि आपका किसका फॉर्मूला है, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन का। फिर उसके बाद में बी डिवाइडेड बाई एच, तो हमें पता है B it is by H आपका क्या होता है, this is equal to mu आपका होता है, तो this is the formula of M. तो एक ही आपके पास में बचा यानी कि सी। अब ये आपका कैसे है, सी आपका कैसे है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखो इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन आपका क्या होता है, intensity of magnetization, intensity of magnetization this is equal to, ये आपका किसके बराबर रहता है, अब इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन जैसे मैंने आपको बताया था ये आपका क्या होता है, Dipole moment.
Dipole moment per unit volume, per unit volume, ठीक है। इसको हम ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है, जैसे आपने लिखा था n इंटू पी एम, ठीक है। तो यहां पे जो आपका पी एम है इसकी जगह इसने क्या दिया हुआ है, एम दिया हुआ है, इसकी जगह आपने इसका क्या दिया हुआ है, एम दिया हुआ है। तो ये देखो Dipole moment आपका क्या होता है, pole strength, pole strength into length, into length divided by volume को हम कैसे लिख सकते हैं, एरिया इंटू लेंथ करके लिख सकते हैं। तो इसको हम लिख सकते हैं एरिया इंटू लेंथ, यहां से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, this is equal to pole strength, this is equal to pole strength divided by area, ठीक है। तो पोल स्ट्रेंथ को इसने रिप्रेजेंट कर दिया है किससे, एम से। तो यहां से इसको हम कैसे लिखेंगे, this is equal to M divided by A, ठीक है। तो ये एग्जाम के अंदर डायरेक्ट भी आपका पूछा जा सकता है या फिर आपसे पूछ, पूछ सकता है वो आ, इसी से रिलेटेड आपका कोई न्यूमेरिकल प्रॉब्लम, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, this is the intensity of magnetization. अब आपके दिमाग में एक चीज और आ सकती है यहाँ पे कि जो आपने लिखा है वन अपॉन रिलेक्टेंस, ये आपका क्या होता है, तो वन अपॉन रिलेक्टेंस या फिर हम बोले रेसिप्रोकल ऑफ रिलेक्टेंस, इसको हम बोलते हैं परमियंस, ठीक है। ये भी आपका कई बार क्वेश्चंस के अंदर पूछा जाता है कि what is the reciprocal of reluctance, ठीक है। तो रेसिप्रोकल ऑफ रिलेक्टेंस आपका क्या होता है, परमियंस आपका होता है, ठीक है। तो ये रेसिप्रोकल आप हमेशा याद रखिएगा। कंडक्टेंस आपका क्या होता है, it is the reciprocal of resistance and permeance is the reciprocal of reluctance, ठीक है। ये आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही आपका रिएक्टेंस का रेसिप्रोकल आपका होता है ससेप्टेंस, तो कई बार एग्जाम में डायरेक्टली आपके पूछ लिए जाते हैं, तो इसको आप रिमेंबर रखिएगा। अब इस लेक्चर के अंदर आपके इतना ही था, यानी कि Numericals आपने जितने भी आपने अभी तक पढ़ा है, कुछ जो फॉर्मूले बेस्ड थे आपके उसी से रिलेटेड आपने कुछ न्यूमेरिकल पढ़े, उसके अलावा आपका अगर कुछ और आता है तो वो भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया एक एक करके। अब हम इसके बाद में आपका, आ, Dipole moment को आगे प्रोसीड करेंगे। आपका आप देखेंगे what is the spin, uh, dipole moment and what is the orbital dipole moment, और फिर उसके बाद में आपका हम डिस्कस करेंगे diamagnetism, paramagnetism and ferromagnetism. Thank you, thank you so much.